सब्सक्राइब कीजिए Technical guruji चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों एनर्जी तो हम सभी को चाहिए, ये है हमारी एक प्राइम रिक्वायरमेंट। और मजे की बात यह है कि यहाँ पे हम इसको ना तो कर सकते हैं क्रिएट, ना होती है डिस्ट्रॉय, यहाँ पे ये होती है सिर्फ कन्वर्ट एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में। अब चाहे भैया हम बिजली पैदा करते हो कोयले को जला के या फिर Solar power plant से। मजे की बात यह है कि यहाँ पे इंडिया में शुरू हो गया है दुनिया का सबसे बड़ा Solar power plant. आज हम इस वीडियो को आगे देखते रहिए, मैं आपसे उसी के बारे में बात करने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Technical guruji. चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पे ये बात तो आप सभी जानते हैं कि हमारे पास में जो भी फॉसिल फ्यूल्स हैं, फिर चाहे वो कोयला हो चाहे वो तेल हो, वो तो मतलब खत्म हो ही जाएगा भैया एक ना एक दिन। तो हमको चाहिए यहाँ पे ऐसे ऑप्शंस जिनको हम लंबे समय तक बिना किसी टेंशन के इस्तेमाल कर पाएं और साथ में जो हमारी धरती है उसको भी बचा पाए, यहाँ पे एनवायरनमेंट हमारा डैमेज ना हो। अब ऐसे में यार हमारे पास में ऑप्शन तो बहुत सारे हैं, लेकिन इंडिया में अगर हम देखते हैं दोस्तों ध्यान लगा के, तो हालांकि हमारे पास में बिजली की कमी है, लेकिन हमारे पास में कोई कमी नहीं है धूप की, रोशनी की, प्रकाश की और सूरज की। तो यहां पे दोस्तों इंडिया के हिसाब से सोलर प्लांट्स जो हैं वो एक बहुत ही कमाल ऑप्शन निकल के आते हैं। प्राउड की दोस्तों बात यह है कि यहां पे इंडिया में शुरू हो गया है दुनिया का सबसे बड़ा सोलर पार्क, जिसने पीछे छोड़ दिया है चाइना के एक पार्क को। और यहां पे दोस्तों एक और मजे की बात यह है कि अगर आप रैंक करते हैं टॉप टेन सोलर पार्क्स को कैपेसिटी के हिसाब से, तो उन दस नामों में से दोस्तों जो पांच पार्क्स हैं वो हैं इंडिया में, यानी कि हम किसी से कम नहीं है। और यहां पे दोस्तों ये जो पार्क है इसका नाम है Shakti sthala, ये मौजूद है कर्नाटका के तुमकुर डिस्ट्रिक्ट में, जहां पे जो टोटल कैपेसिटी है वो है दो हज़ार मेगावाट या फिर दो गीगावाट की। यहां पर दोस्तों चाइना का जो पार्क था उसकी कैपेसिटी थी एक पाँच चार सात मेगावाट, यानी कि उससे भी चार सौ तिरपन मेगावाट ज्यादा हम प्रोड्यूस कर पाएंगे। और यहां पे फिलहाल उसको स्टार्ट किया गया है पहली फेज में, जहां पे जो कैपेसिटी है वो है छह सौ मेगावाट की, लेकिन इसी साल के एंड तक ये चल पाएगा अपनी फुल कैपेसिटी दो हज़ार मेगावाट पे। तो दोस्तों बहुत ही कमाल बात है। जो टोटल एरिया है इस सोलर पार्क का वो है तेरह हज़ार एकड़। यहां पर दोस्तों करीब पांच गांवों के एरिया में फैला है और करीब तेईस सौ किसानों ने अपनी जमीन दी है इस पार्क के लिए। मजे की बात दोस्तों ये है कि यहां पे उनकी जो जमीन थी वो बेसिकली बंजर जमीन थी, क्योंकि उस एरिया में सूखा पड़ रहा था पिछले साठ में से करीब चौवन सालों से। लेकिन अब उन किसानों को भी अपनी जमीन का दोस्तों मिलेगा पैसा, बेसिकली इक्कीस हजार रुपए हर एक एकड़ पूरे साल के हिसाब से। तो ये एक बहुत ही कमाल बात है, सरकार का फायदा हो गया, लोगों का फायदा हो गया, हमारा फायदा हो गया कि दोस्तों हम यहाँ पे जो है वो साफ बिजली को यूज कर पाएंगे। तो ये है इंडिया का Shakti sthala, जो कि दो हज़ार मेगावाट कैपेसिटी का दुनिया का सबसे बड़ा सोलर पार्क है। अब अगर आप सोचते हैं पहले कि आखिर ये दो हज़ार मेगावाट, एक हज़ार मेगावाट ये होता क्या है, तो यहां पर उसको बता दूं एक कंपैरिजन के लिए कि भैया जो हम घर में बिजली यूज करते हैं उसको हम बोलते हैं यूनिट के हिसाब से, जिसको दोस्तों हम बोलते हैं एक किलोवाट आवर बराबर एक यूनिट। यानी कि फॉर एग्जांपल अगर आपने एक सौ वाट का बल्ब जलाया दस घंटे तो आपने कंज्यूम की एक यूनिट बिजली। अगर मान लीजिए कि आपने हीटर चलाया एक हज़ार वाट का एक घंटे के लिए, तो भी दोस्तों वो यूनिट जो है वो बन गई एक। अभी ऑन एवरेज आप समझ लो कि एक जो एवरेज अपना हाउस होल्ड है वो अगर दिन की छह यूनिट समझ लो कि यूज करता है, तो यहां पर दोस्तों ये जो दो हज़ार मेगावाट are का हमारा कंप्लीट एक सोलर प्लांट है, ये करीब बीस लाख घरों को बिजली प्रोवाइड कर सकता है। बीस लाख दोस्तों घर एक बहुत ही बड़ा नंबर होता है। और ऐसे में इंडिया का जो टारगेट है कि वो ट्वेंटी ट्वेंटी तक अचीव करना चाहता है करीब सौ गीगावाट Solar energy को, तो यहाँ पे दोस्तों हम उसकी तरफ शायद सही तरीके से बढ़ रहे हैं और मेरे ख्याल से हम उसको अचीव भी कर लेंगे। यहाँ पे बस एक थोड़ी सी जो कमी निकल के आती है सोलर पार्क के साथ में, वो सिर्फ ये है कि ये हमेशा अपनी फुल कैपेसिटी पे काम नहीं कर सकते। भाई मान लो आपके पास में अगर एक कोयले वाला प्लांट है तो आपके पास में कोयला है, उसको जलाओ, बिजली बनाओ और आप उसको चौबीस घंटे काम में ले सकते हो। लेकिन दोस्तों क्योंकि यहाँ पे हम डिपेंडेंट है सूरज के ऊपर, तो अभी दिन में मैक्सिमम छह से लेकर सात घंटे का ही हम उसको पीक टाइम पे ऑपरेट कर पाएंगे। तो ये थोड़ी सी कमी निकल के आती है। कुछ और कमियां भी हैं हालांकि Solar energy को लेके, जहां पे उनके लिए आपको इनिशियल कॉस्ट चाहिए बहुत ज्यादा, यहां पे जो एरिया चाहिए वो बहुत बड़ा चाहिए। इसके अलावा यहां पे एफिशिएंसी हमारे पास में इतनी नहीं है, मतलब अभी हम इस पर रिसर्च कर रहे हैं, लेकिन जो फिलहाल हमारे पास में Solar panels हैं वो इतना एफिशिएंटली रोशनी को या धूप को या प्रकाश को बिजली में कन्वर्ट नहीं कर पाते हैं। आगे चल के अगर उसकी एफिशिएंसी को हम इंप्रूव कर पाए तो मतलब होगा ये कि उतने ही बड़े एरिया में हम मान लीजिए डेढ़ गुना, दो गुना या फिर तीन गुना तक भी बिजली को प्रोड्यूस कर पाएंगे। लेकिन दोस्तों इसके अलावा सभी फायदे ही फायदे हैं, मतलब लो कॉस्ट है मेंटेनेंस की, यहाँ पे आपने एक बार लगा दिया उसके बाद कोई टेंशन नहीं है, आपकी जो जमीन है वो वेस्ट नहीं होती है, जब मन करे आप उसको बाद में निकाल भी सकते हैं, मतलब बहुत सारे फायदे हैं। और यहाँ पे इंडिया में अक्सर ये देखा है कि बहुत से लोग उसको वैसे भी काम में ले रहे हैं पर्सनल यूज के हिसाब से। जहां पे एक सड़क होती है जहां पे दूर दूर तक कोई बिजली का खंभा नहीं है, वहां पे भी एक ढाबा है जिसने लगा रखा है Solar panel, जो बेसिकली अपने लिए दो पंखे और दो बल्ब का जुगाड़ कर रहा है। ऐसे दोस्तों इंडिया में बहुत सारे ऐसे किसान भी हैं जो अपनी जमीन पे लगाते हैं पैनल्स को, बाद में बिजली को पैदा करके बेचते हैं, साथ में खेती भी करते हैं। तो ऑप्शंस तो यार बड़े कमाल के हैं और ये शक्ति स्थल ने दोस्तों कर दिया है कमाल। मतलब यहाँ पे दो हज़ार मेगावाट की कैपेसिटी, तेरह हज़ार एकड़ का साइज, इंडिया है दुनिया में नंबर वन फिलहाल। तो दोस्तों ये सोच के काफी खुशी होती है, काफी प्राउड मिलता है। और टॉप टेन में से पांच जो जगह हैं वो हमारे ही पास है। तो यहाँ पे दोस्तों मेरे ख्याल से तो हम इस टारगेट को अचीव कर पाएंगे कि हम आगे चल के डिपेंडेंट ना रहें ऐसे कन्वेंशनल रिसोर्सेज पे, हम बेसिकली क्लीन तरीके से, फिर चाहे वो विंड एनर्जी हो, चाहे वो सोलर पावर प्लांट्स हो, चाहे वो टाइडल एनर्जी वगैरह हो, हम उन्हीं की मदद से बिजली को पैदा कर पाएं और हमारी जरूरतों को कंप्लीट कर पाएं। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको कोई सारा सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक शेयर नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसे ही वीडियोस लेके आता रहता हूं। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।